नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
दो दिन बाद आएगा आर्मी के लिए अग्निपथ भर्ती। देश भर में अग्निपथ योजना को लेकर जारी विरोध प्रदर्शन के बीच थल सेना प्रमुख जनरल मनोज पांडे ने शुक्रवार को न्यूज एजेंसी एएनआई को बताया कि 2022 के भर्ती चक्र के लिए प्रवेश आयु को बढ़ाकर 23 वर्ष करने के लिए एक मुफ्त छूट देने का सरकार का निर्णय प्राप्त हुआ है। यह निर्णय हमारे ऊर्जावान और देशभक्त युवाओं के लिए एक अवसर प्रदान करेगा, जो कोविड महामारी के बावजूद भर्ती रैलियों में शामिल होने की तैयारी कर रहे थे, जो पिछले दो वर्षों में कोविड प्रतिबंधों के कारण पूरी नहीं हो सकी। थल सेना प्रमुख जनरल पांडे ने कहा, जल्द ही भर्ती प्रक्रिया शुरू होने वाली है। अगले दो दिनों के भीतर join Indian army dot N I C dot in पर नोटिफिकेशन जारी कर दिया जाएगा। उसके बाद हमारे सेना भर्ती संगठन पंजीकरण और रैली का विस्तृत कार्यक्रम घोषित करेंगे। Jharkhand में प्री मानसून की दस्तक के साथ ही मौसम सुहाना हो गया है। आम दिनों के मुकाबले तापमान में दो से चार डिग्री सेल्सियस की कमी आई है। इसके साथ ही राज्य में मानसून के प्रवेश की संभावना भी बनने लगी है। मौसम विभाग के मुताबिक Jharkhand में अगले 48 घंटे के दौरान मानसून के दस्तक देने की संभावना है। बता दें, मौसम ने करवट बदली है और राज्य के अनेक भागों में मानसून पूर्व की बारिश होने से मौसम सुहाना हो गया है। बहाली अनुबंध पर और नाम अग्निवीर, सीएम Hemant. केंद्र की अग्निपथ योजना को लेकर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने केंद्र सरकार पर कटाक्ष किया है। उन्होंने ट्वीट कर इस योजना पर तंज कसते हुए कहा कि बहाली अनुबंध पर और नाम अग्निवीर, कहा कि इस स्लोगनवीर सरकार से और उम्मीद भी क्या की जा सकती है। उन्होंने कर्मधारों को जागने की अपील की। दूसरी ओर झामुमो ने इस योजना का विरोध करते हुए केंद्र सरकार से तीन सवाल पूछे हैं। पार्टी के वरिष्ठ नेता सुप्रियो भट्टाचार्य ने कहा कि अब सेना में अस्थायी नौकरी दी जा रही है, यह कहीं से सही नहीं है। सीएम Hemant ने कहा कि केंद्र इस तरह की योजना लाकर युवाओं को दिग्भ्रमित कर रही है। नाम अग्निवीर दिया जा रहा है और युवाओं की बहाली अनुबंध पर हो रही है, जो काफ़ी हास्यास्पद है। हेमंत सोरेन माइनिंग लीज मामले में 23 जून को सुनवाई। Jharkhand हाईकोर्ट में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के करीबियों के सेल कंपनियों में निवेश और रांची के अनगड़ा में अट्ठासी डिसमिल जमीन पर माइनिंग लीज आवंटन मामले में सुनवाई अब 23 जून को होगी। उस दिन मामले की सुनवाई वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से होगी। Chief justice doctor Ravi Ranjan व जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की खंडपीठ ने वरीय अधिवक्ता कपिल सिब्बल व महाअधिवक्ता राजीव रंजन के कोरोना पॉजिटिव होने के कारण सरकार को समय प्रदान किया है।
प्राथमिक शिक्षकों के तबादले की प्रक्रिया शुरू। राज्य में शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण की प्रक्रिया शुरू हो गई है। प्राथमिक व मध्य विद्यालयों के शिक्षकों के स्थानांतरण को लेकर जिलों से प्रस्ताव मांगा गया है। प्राथमिक शिक्षा निदेशक ने इस संबंध में सभी जिला शिक्षा अधीक्षक को पत्र लिखा है। शिक्षकों के अंतर जिला स्थानांतरण को लेकर जिलों से प्रस्ताव मांगा गया है। पत्र में कहा गया है कि शिक्षक स्थानांतरण संशोधित नियमावली के तहत होगा। शिक्षक गृह जिला स्थानांतरण के लिए भी आवेदन जमा कर सकते हैं। अंतर जिला स्थानांतरण को लेकर प्राथमिकता तय की गई है। पति पत्नी दोनों के Jharkhand राज्य सरकार अथवा केंद्र सरकार एवं उसके उपक्रम में कार्यरत होने की स्थिति में पूरे सेवा काल में पति अथवा पत्नी के पदस्थापना वाले जिला में स्थानांतरण किया जा सकता है। सरकारी स्कूलों के बच्चों का नहीं खुला बैंक खाता, चौरासी करोड़ लौटे। विद्यार्थियों का बैंक खाता नहीं होने के कारण वित्तीय वर्ष 2021-22 में पोशाक के दिए गए चौरासी करोड़ रुपए वापस लौट गए। Jharkhand शिक्षा परियोजना द्वारा सरकारी स्कूलों में पढ़ने वाले कक्षा आठ तक के बच्चों के पोशाक के लिए कुल 217 करोड़ रुपए जिलों को भेजे गए थे, जिसमें से 133 करोड़ रुपए ही बच्चों के बैंक खाता में ट्रांसफर किया जा सका। शेष राशि वापस हो गई। पोशाक के लिए जिलों को राशि पिछली वर्ष 24 नवंबर को दी गई थी। सभी जिलों को 28 दिसंबर तक बच्चों को पोशाक उपलब्ध कराना था। कृषि वैज्ञानिकों की सलाह, हल्की बारिश खेतों के लिए फायदेमंद। Jharkhand में प्री मानसून की बारिश को देखते हुए मानसून आने के आसार बढ़ गए हैं। अभी का मौसम पूरी तरह खेतीबाड़ी और किसानों के अनुकूल है। कृषि वैज्ञानिक के अनुसार किसान खेतीबाड़ी में जग जाएँ, बारिश होने पर उसे खेत में ही रोके, जिससे खेतीबाड़ी करने में आसानी होगी। कृषि वैज्ञानिक नीरज कुमार वैश्य ने कहा कि अगले कुछ दिनों में होने वाले संभावित वर्षा के बीच मौसम अनुकूल होने पर विभिन्न फसलों की बुआई कार्य जल्द से जल्द किसान शुरू करें। श्रावणी मेले के दौरान नहीं कटेगी बिजली। राजकीय श्रावणी मेला 2022 के दौरान देवघर और बासुकीनाथ मेला क्षेत्र में विद्युत व्यवस्था को सुदृढ़ कर ले और निर्बाध बिजली मिले, उस अनुरूप पुख्ता तैयारी करे। इसमें किसी भी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। यह निर्देश Jharkhand के ऊर्जा विभाग के प्रधान सचिव अविनाश कुमार ने बिजली विभाग के अधिकारियों को दिए। बता दें, देवघर समाहरणालय में आयोजित बैठक में प्रधान सचिव ने देवघर और dumka के संबंधित कार्यपालक अभियंता और अधिकारियों को कहा कि मेला क्षेत्र में जितनी भी पावर सब स्टेशन और केबल है, सभी की मरम्मत का काम जल्द पूरा करवा ले, ताकि श्रावणी मेले के दौरान निर्बाध विद्युत आपूर्ति में किसी भी प्रकार की कोई समस्या नहीं हो।
नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज के अवधि विस्तार का विरोध जारी। लातेहार जिला अंतर्गत महुआडांड़ प्रखंड के शहीद चौक में शुक्रवार को नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज के 20 साल और अवधि विस्तार की सूचना को रद्द कराने के लिए आम सभा का आयोजन किया गया। केंद्रीय जनसंघर्ष समिति के सचिव जेरोम जेराल्ड कुजूर एवं अनिल मनोहर की अध्यक्षता में आम सभा का आयोजन हुआ। इस मौके पर सभा को संबोधित करते हुए विभिन्न वक्ताओं ने कहा कि जल, जंगल और जमीन हमारी है, जिस पर किसी बाहरी लोगों की नीति लागू नहीं होगी। उन्होंने कहा कि नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज अवधि विस्तार रद्द करे, नहीं तो उग्र आंदोलन होगी। उन्होंने कहा कि पिछले तीस वर्षों से हम यह आंदोलन शांतिपूर्ण करते आ रहे हैं, लेकिन आज तक नेतरहाट फील्ड फायरिंग रेंज अधिसूचना रद्द करने में किसी भी सरकार का साथ नहीं मिला। Jharkhand के पलामू, बोकारो, धनबाद, हजारीबाग में अग्निपथ का विरोध। केंद्र सरकार की अग्निपथ का हजारीबाग में भी विरोध किया गया। विद्यार्थियों का आंदोलन दूसरे दिन जारी रहा। Jharkhand के शिक्षा का हब हजारीबाग के विद्यार्थियों ने सड़क पर उतरकर दूसरे दिन भी आंदोलन किया। एनएच सौ और एनएच तैंतीस पर टायर जलाकर छात्रों ने विरोध प्रदर्शन किया। अग्निपथ पर Jharkhand में गुत्थमगुत्थी। Jharkhand के मुख्यमंत्री और Jharkhand मुक्ति मोर्चा के कार्यकारी प्रमुख हेमंत सोरेन ने ट्विटर पर केंद्र की अग्निपथ योजना पर करारा तंज कसा। इधर हेमंत के ट्वीट के बाद पूर्व मुख्यमंत्री बाबूलाल मरांडी और रघुवर दास ने हेमंत सोरेन को निशाने पर लिया। हेमंत ने लिखा, बहाली अनुबंध पर एवं नाम अग्निवीर, इस स्लोगन वीर सरकार से और उम्मीद भी क्या की जा सकती। जागो भविष्य के कर्मधारो जागो। भाजपा के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष और Jharkhand के पूर्व मुख्यमंत्री रघुवर दास ने हेमंत को निशाने पर लेते हुए कहा, घोषणावीर व्यक्ति को यह उपदेश शोभा नहीं देता। एक साल में पाँच लाख नौकरी का वादा कर लोगों का रोजगार छीनने वाले और बेरोजगारी भत्ता देने का झूठा वादा करने वाले आज युवाओं के हितैषी बनने का ढोंग कर रहे हैं। सरकार ने दर्ज कराए 300 मुकदमे। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर राज्य में अवैध खनन एवं खनिजों के नियम विरुद्ध परिवहन के खिलाफ चलाए गए पंद्रह दिवसीय विशेष अभियान में अलग अलग जिलों को मिलाकर कुल 300 मुकदमे दर्ज हुए हैं। इसमें से दर्ज कई प्राथमिकी ऐसी है जिसमें एक से अधिक व्यक्ति को नामजद किया गया है। इस दौरान विभिन्न जगहों पर पकड़े गए वाहनों से कुल छिहत्तर लाख रुपए जुर्माना के तौर पर वसूले गए। खान निदेशक अमित कुमार ने कहा है कि विभाग के अधिकारियों ने इन पंद्रह दिनों में 580 गाड़ियों को अवैध तरीके से खनिजों का परिवहन करते हुए पकड़ा है। कई वाहनों से जुर्माना की वसूली अभी तक की जानी बाकी है।
आईएएस पूजा सिंघल एक महीने और सस्पेंड। प्रवर्तन निदेशालय द्वारा मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार की गई आईएएस अफसर पूजा सिंघल की निलंबन अवधि को विस्तार कर दिया गया है। केंद्र सरकार के कार्मिक एवं प्रशिक्षण मंत्रालय ने 10 जून को उनके निलंबन को अगले 30 दिनों के लिए विस्तार देने पर अपनी स्वीकृति दे दी है। केंद्र की स्वीकृति मिलने के बाद राज्य सरकार के कार्मिक विभाग ने शुक्रवार को पूजा सिंघल के निलंबन के विस्तार संबंधी अधिसूचना जारी कर दी। बता दें कि इससे पहले राज्य सरकार ने 12 मई को पूर्व खान और उद्योग सचिव पूजा सिंघल को निलंबित किया था। वित्त रहित स्कूल को 90 करोड़ एक जुलाई से खुलेगा अनुदान पोर्टल। Jharkhand सरकार ने राज्य के वित्त रहित माध्यमिक स्कूलों, इंटर कॉलेजों, संस्कृत विद्यालयों तथा मदरसा को चालू वित्तीय वर्ष 2022-23 में अनुदान देने के लिए प्रक्रिया शुरू कर दी है। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय ने इसे लेकर आदेश जारी कर दिया है। इसके तहत इन शैक्षणिक संस्थानों द्वारा ऑनलाइन आवेदन के लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग का पोर्टल एक जुलाई से खुलेगा। आवश्यक अर्हता रखने वाले वित्त रहित स्कूल, कॉलेज एवं मदरसा एक जुलाई से इकतीस जुलाई तक ऑनलाइन आवेदन कर सकेंगे। रांची में पुलिस के डर से बिल में घुसे दंगाई। Jharkhand में शुक्रवार का दिन शांतिपूर्ण गुजरा। खुफिया विभाग ने भारी उपद्रव की आशंका जताते हुए जो इनपुट पुलिस को दी थी, उसके मद्देनजर की गई भारी सुरक्षा व्यवस्था से गड़बड़ी करने वाले सफल नहीं हो पाए। जबरदस्त प्रशासनिक तैयारी, बैरिकेडिंग, ड्रोन से निगरानी, अतिरिक्त सीसीटीवी कैमरे से रखी जा रही पल पल की नज़र ने उपद्रवियों के मंसूबों पर पानी फेर दिया। सभी समुदाय के शांति प्रिय लोग अमन चैन के साथ रहे। Jharkhand में पुरानी पेंशन स्कीम होगी लागू। Jharkhand के सरकारी कर्मियों के लिए पुरानी पेंशन योजना लागू की जा सकती है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने इसके संकेत दिए हैं। ट्वीट कर कहा है कि पुरानी पेंशन योजना की बहाली के लिए सरकारी कर्मचारियों ने लंबा संघर्ष किया है। उन्होंने भी पुरानी पेंशन योजना को बहाल करने का वादा किया था। अब यह वादा निभाने का समय आ गया है। संभावना है कि मंगलवार को होने वाली राज्य मंत्रिपरिषद की बैठक में इस फैसले पर मुहर लग सकती है। इससे राज्य के लगभग एक लाख सरकारी कर्मियों को फायदा होगा। पूजा सिंघल की सारी पोल खोले पति अभिषेक झा। Jharkhand की निलंबित आईएएस अधिकारी पूजा सिंघल के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग एक्ट में अनुसंधान कर रही ईडी की टीम की छानबीन हर दिन जारी है। पूजा सिंघल से जुड़े लोगों को ईडी कार्यालय में बुलाकर अधिकारी पूछताछ कर रहे हैं। ये अधिकारी उनकी काली कमाई का हिसाब किताब तैयार करने में लगे हुए हैं। सूचना है कि जल्द ही ईडी की विशेष अदालत में पूजा सिंघल पर ईडी चार्जशीट करेगा। इसके लिए पर्याप्त सबूत जुटाए जा रहे हैं। शुक्रवार को हर दिन की तरह पूजा सिंघल के पति अभिषेक झा ईडी कार्यालय पहुँचे थे, जिनसे लंबी पूछताछ हुई। ईडी के अधिकारियों ने राजनेताओं व नौकरशाहों के करीब प्रेम प्रकाश के एक कर्मी से भी पूछताछ की है।
मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना का Jharkhand में पहली बार मिलेगा लाभ। Jharkhand के मेधावी छात्रों को पहली बार मुख्यमंत्री छात्रवृत्ति योजना का लाभ मिलने जा रहा है। इस योजना का लाभ लेने के लिए अभी तक सर्वाधिक सतासी हजार आवेदन Jharkhand एकेडमिक काउंसिल को भेजे गए। किसी भी छात्रवृत्ति के लिए अभी तक इतनी संख्या में आवेदन नहीं आया था। यह सभी आवेदन सरकारी स्कूल के आठवीं के बच्चों द्वारा भेजा गया है। कुल सतासी हजार आवेदनों में से सिर्फ पाँच हजार बच्चों को ही छात्रवृत्ति का लाभ मिलेगा। अनियंत्रित होकर पलटी स्कूल बस, दर्जनों बच्चे घायल। रामगढ़ बोकारो पर रामगढ़ कोर्ट के ठीक सामने शुक्रवार की सुबह करीब सात बजे एक स्कूल बस अनियंत्रित होकर पलट गई। इससे बस में सवार दर्जनों बच्चे घायल हो गए। हालांकि अभी बच्चों को हल्की चोट आई है। इस बड़ा हादसा होने से बचा। बस के पलटते ही वहां अफरा तफरी का माहौल कायम हो गया। स्थानीय लोग दुर्घटनाग्रस्त बस से किसी तरह से सभी बच्चों को बाहर निकाला। मौके पर ही बस के चालक व खलासी वहां से भाग गया। बता दें, राम प्रसाद चंद्रभान सरस्वती शिशु मंदिर स्कूल रामगढ़ की बस में करीब साठ बच्चे सवार थे। Jharkhand के सभी इकतीस जेलों का जायजा लेंगे मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कारा विभाग के अधिकारियों के साथ उच्च स्तरीय बैठक की। इस बैठक का मुख्य उद्देश्य जेलों में कैदियों की क्षमता और क्षमता से ज़्यादा कैदियों की उपस्थिति को जानना रहा। मुख्यमंत्री ने राज्य की जेलों में बंद सजायाफ्ता और विचाराधीन कैदियों से जुड़ी विस्तृत जानकारी ली। साथ ही अधिकारियों को कई अहम निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने कहा कि राज्य की जेलों में क्षमता से ज़्यादा कैदी बंद हैं। उनमें तीन साल से कम सजा पाने वाले मामलों के कैदियों की संख्या सबसे ज़्यादा है। इन कैदियों के मामलों की सुनवाई अदालतों में जल्द से जल्द कैसी पूरी हो, इस दिशा में ठोस कदम उठाए जानी चाहिए। पलामू में वज्रपात से दो की मौत। Jharkhand को कवर करते हुए मानसून पलामू तक पहुंच गया है। दो दिन पहले पंद्रह जून को Jharkhand में मानसून आया था, लेकिन पलामू में कोई खास बारिश नहीं हुई। इसके अगले दिन भी बादलों ने आसमान में खूब उधम मचाया, लेकिन निराश किया। शुक्रवार को ग्यारह बजे से आधे घंटे तक अच्छी बारिश हुई। झमाझम बारिश से मौसम सुहाना हो गया है। हालांकि बारिश के साथ वज्रपात और आंधी से नुकसान भी हुआ है। दो लोगों की जान चली गई है। धन्यवाद।